हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो जोशी नेटिंग चैनल आज मैं आप लोगों के लिए एक रिक्वेस्टेड वीडियो लेके आई हूँ ये मेरी जो फ्रेंड्स है यूटूब पे आचना नेगी उन्होंने मुझे कमेंट किया था कि मैं आप उनके लिए डिजाइन शेयर करूं त बगनेर्स के लिए भी और सिंपल लेटिन मशिन में बना चैनले हमी तो हमने सबसे पहले कितने आगे कर लेंगे、 उसको फसे स्वी हैं तीन निडल ये आगे हो गए फिर तीन हमने इसके बगल से लिए और तीन इसकी साइड से तो हमारे ये नाइन फंदे हमारे आगे हो गए हैं और हमने उसके बाद ये नाइन के बाद एक निडल हमने यहाँ पर खाली कर लेना है दौनों साइड से हमने एक निडल हम खाली कर ल नौ फंदो के गैब में हमारा ये एक निडिल खाली हो जाएगा इधर भी हमने दो चार छे आठ नौ और जो आगे का निडिल है उसे हम खाली कर लेंगी तो हमने पहले आपकी जितनी मर्जी आप उतने फंदी दौनों साइड को बढ़ा सकते हो मैं आपको सिर्फ डिजाइन दिखाने के लिए बता रही हूँ तो मैंने इतने ही लिए तो हमने सबसे पहले साइड से हमने दो निडिल हमने ट्रांसपर टूल में ले लेने हैं और फिर इसे हमने लेट साइट के ओर ट्रांस को मोड़ देना है और फिर दो निडिल लिए और उन्हें आगे ट्रांसपर किया ध्यान से देखिए मैं बहुत ही आराम से बता रहे हूँ फिर हमने साइट से दो निडिल लिए उन्हें भी हमने आगे की ओड़ ट्रांसपर कर लेने हैं हमने अपने तीनों जो हमने 99 फंदे आगे किये हुए हैं उसमें हम यही प्रोसेस करते रहेंगे साइट के हमने निडिल आगे ले लेने हैं और इन्हें ट्रांसपर कर लेना है बहुत ही सरल डिजाइन है इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हो वो चाहिए लेडिस काडिगन हो जैन स्वेटर हो बच्चों की स्वेटर हो किसी में भी आप यह डिजाइन अपलाई कर सकते हो बनाने में भी बहुत ही आसान है और लोग इसका बहुत ही अच्छा आता है और अब हमने इस सलाई लगा लेनी है पहली सलाई लगाने के लिए हमारे लिए बहुत ही टाइट होता है तो आप केरिज को आराम से ले जाए अपनी साब से फिर हमने दूसरी सलाई ले लेनी है अगर आपके साइट की फंदे टाइट हो तो निडिल्स आगे का लिजी और हमने 6 या 8 सलाई हम इस पे लगा लेंगी फिर दूसरी स्टेप में हमने क्या करना है पहले हमने बाहर के दो फंदे लिए थे अब हमने अंदर से दो फंदे लेने है transfer टूल में यह लिए फिर इन्हें right साइड को पहले left की ओर मोडा था आब right साइड की ओर यह दिखिए एक बार हमने बाहर से फंदे लेने हैं और एक बार हमने अंदर से फंदे लेने हैं इसी तरह से आप इसको बनाते रहेंगे तो हमारा पैटरन खराब नहीं होगा बस इस डिजाइन में ध्यान यही रखना है एक बार हमने फंदे अंदर की ओर से लेने हैं एक बार बाहर की ओर से पहले हमने बाहर से अंदर की ओर फंदे पलटने हैं दूसरी बार हमने अंदर से बाहर की ओर अब हम अपनी सारी निटिजू टाइट हो रही हम आगे कर लेंगे और एक सराई बड़ी आराम से यह हमारी लग गई है और छे हम लगा लेंगे दो तीन चार पांट छे छे सराई हमारी बन चुकी है फिर हमने पहले वाला फस्ट वाला स्टेप करना है बाहर से लिया फिर यह देखिए बाहर की साइड से और फिर अंदर की साइड का फंदा लिना है तो हमारा यह इक्वल एक जैसा ही डिजाइन आएगा आई हो फ्रेंड्स मैं बहुत ही आराम सी बता रही हूँ आप लोगों को समझा जाएगा और वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दूंगी जिसमें मैंने और भी डिजाइन बनाई हुए हैं आप वहां से भी चेक कर सकते हैं अब हमने वही प्रोसेस किया अब हमने अंदर से फन दे देने हैं यह देखिए यह अंदर से फन दे दिये बाहर की और बाहर से दिये अंदर की और मैंने तीन रो ली हुई है आप इससे ज़्यादा रो भी ले सकते हों और आपकी चाप इसके साइट से दूसरे डिजाइन भी डाल सकते हों या फिर दौना साइट यह वाला डिजाइन डाल के सेंटर में आप दूसरा डिजाइन अपलाई कर सकते हों यह बनने के बाद बहुत ही इसका दूसर लुक है वह बहुत ही अच्छा आता है यह देखिए यह हमारा अभी पीछे से ही इतना सुन्दर दिख रहा है मैं आपको यह थोड़ा सा और बना के फिर आपको दिखाती हूं यह मैंने कुछ बॉक्स और बना लिये हैं अब मैं आपको यह दिखाती हूं कि यह हमारा बनने की बाद कैसा रगता है यह दीखिए यह दीखिए यह दीजाइन हमारा बनने की बाद बहुत ही सुन्दर लगता है यह दीखिए कितना सुन्दर और कितना भरा भरा हमारे यह दिजाइन लगता है इस दिजाइन की एक खासियत यह है कि बनने की बाद जैसे वन चो थ्री यह बॉक्स दीख रहे हैं तो इसमें यह दो भी बीश में अगर हम गैप नहीं रखते हैं तो हमारी यह दो बॉक्स इसमें अलग सा बनके आ जाता है तो अगर आपको डिजाइन अच्छे लगी तो वीडियो को प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइब चैनल को जरूर करना और नेक्स्ट वीडियो में भी आपके लिए कुछ अच्छा सा डिजाइन लाओंगी तब तके लिए टेक केर बाई थैंक फौर वाजीं